Hello friends तो कैसे हैं आप सब? एक बार फिर आप लोग का स्वागत है Vj's Wonderlife के एक और नए ब्लॉग में। सुबह सुबह का बड़ा ठंडा ठंडा सा मौसम है तो मैं भी प्लांट में पानी डाल रही हूँ। और अगर आप मेरी तरह पेट लवर है तो डेफिनेटली फ्रेंड आज का ब्लॉग आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। लेकिन इसके पहले कि हम ब्लॉग को स्टार्ट करें, अगर आप मेरे चैनल को न्यूली विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। This is totally free. आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट करके मुझे मोटिवेट करना भी ना भूलें। सो, क्या बताऊं फ्रेंड्स, जब से मेरे गार्डन में ये जैस्मिन वाले फ्लावर खिले हैं, मेरा पूरा गार्डन से लेके घर तक महकते ही रहता है। तो चलिए सुबह का वक्त हो गया है, सबसे पहला काम होता है ब्रेकफास्ट प्रिपेयर करने का। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट प्रिपेयर कर रही हूँ। तो थोड़े से डोसे वाले बैटर बचे हुए थे, मैं उसमें थोड़ा सा सूजी ऐड कर रही हूँ क्योंकि आज बनने वाला है uttapam with lots of veggies. So uttapam के ऊपर जाने के लिए मैं थोड़े से वेजीज यहाँ कट कर ले रही हूँ, बिल्कुल बारीक बारीक कट कर रही हूँ। चाय बिठा दिया है क्योंकि मेरे हस्बैंड अभी ऑफिस जाने वाले हैं, उनको तो चाय के बिना <laughs> कुछ भी पसंद नहीं आता है।
सो बैटर
में सूजी जो है वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। मैं अभी एक एक करके उत्तपम बना रही हूँ पैन में, ऊपर से कटे हुए वेजीज भी डाल रही हूँ। सो, सबसे पहले घर से हस्बैंड ही बाहर जाते हैं तो उनके लिए सबसे पहले ब्रेकफास्ट प्रिपेयर होता है, फिर मैं और मेरी बेटी ब्रेकफास्ट करते हैं। तो चाय के साथ उत्तपम विथ नारियल की चटनी और ये इमली वाली चटनी मेरी बहुत ही फेवरेट है, ये वीवा कंपनी से है।
घर वापस आ गया मेरे को। मेरा बच्चा, ওই যে मेरा बच्चा, ওই দেখো বাবা, এই না ঘরে কি করে আসলি শোনা? মামা এলো। मिक्की तुम घर में कैसे आ गए बाबा?
सो या फ्रेंड्स, ये है मेरा पेट जिसको मैंने कभी रेस्क्यू किया था। तकरीबन एक साल तक मेरे पास रहा, फिर मुझे इसको फ्री कर देना पड़ा। देखिए कितना प्यासा है। इसको फ्री करने के चार दिन बाद ही ये घर वापस अपने आप आ गया। और मुझे लग रहा है इसको किसी ने अटैक किया, ये किसी चीज़ से डरा हुआ था इसलिए वह घर की तरफ वापस आ गया है। I don't know what happen, but ये घर आ गया मेरे लिए यही बहुत बड़ी बात है। अभी मैं इसको कोशिश कर रही हूँ कि कैसे पकड़ के घर की तरफ लेके जाऊँ क्योंकि ये बहुत ही कमज़ोर लग रहा है मुझको। वैसे तो मैं इसको खाना वाना देकर आया करती थी पेड़ पे, लेकिन मैं अब इसको पकड़ के कुछ दिन घर पे रखूँगी, मे बी इसके बाद मैं फिर से इसको फ्री कर दूँ। सो, अभी तो मुझे मेरे ही फैसले पे अफसोस हो रहा है कि मैंने क्यों इसको फ्री किया। ये शायद अपने नेचुरल हैबिटेट में सर्वाइव ही ना कर पाए अभी।
लाइक यकीन ही नहीं हो रहा है कि इतना दूर से घर कैसे पहचान कर वो आ पाया। थोड़ा सा अपसेट मुझे लग रहा है, शायद उसको अच्छा नहीं लग रहा होगा। बेबी, मिकी, मिको, थोड़ा सा सुस्त सुस्त लग रहा है। बिल्कुल इसी पेड़ पे चढ़ के वो वेट कर रही थी, पता नहीं हमारे आने का, I don't know. Miku को मैंने कुछ दिन पहले छोड़ा, एक्चुअली उसके, उसका अच्छा के लिए, अच्छा सोच के लिए मैंने उसको छोड़ा था, लेकिन वो कैसे अपने आप घर पहचान के आ गया, मैं अभी भी स्टिल मैं बिलीव नहीं कर पा रही हूँ। लेकर आई मैं उसको घर, इतना दिन मेरे साथ उसका इतना दिनों का सफ़र, फिर मैंने उसके अच्छे के लिए उसको बाहर छोड़ा, लेकिन अभी फिर वो मेरे ही घर में इतना पास आ गया। अभी जो होगा सामने देखा जाएगा, उसको जितना दिन हो सके मैं अपने साथ अच्छे से रखने का कोशिश करूँगी, जैसे मैं इतने दिनों से कोशिश किया उसको अपने पास अच्छे से सेफली रखने का, तो उसके लिए जो भी अच्छा होगा मैं ज़रूर करूँगी।
सो friends, वो तो अच्छा हुआ कि मीकू खुद ब खुद घर आ गया, क्योंकि इतना बाहर तूफ़ान जा रहा है, बिल्कुल इसी पेड़ पे मैंने उसको छोड़ा था और इतना तूफ़ान आ रहा था, वो पता नहीं इस तूफ़ान में ही वो रह नहीं पाता। तो एक्चुअली मैंने मीकू को इसलिए ही छोड़ा था क्योंकि उसके दांत बहुत बड़े हो रहे थे और उसको कंटिन्यूसली कुछ कुतरने के लिए चाहिए हो रहा था। तो घर में तो ऐसी चीज़ें अवेलेबल नहीं होती है, इसलिए मुझे उसको बाहर छोड़ना पड़ा। हमारे बंगाल में इस टाइप का जब हवा चलता है तो उसको मजाक में पागला हवा बोला जाता है, मतलब पागल हवा है, जो कि जिसका बहने का या ब्लो होने का कोई तरीका नहीं है, यहाँ से वहाँ से कहीं से भी वो बह रही है।
मौसम अचानक बहुत अजीब सा हो गया है, बहुत हवा चल रहा है, एज you can see बहुत हवा चल रहा है, बादल भी बहुत हुआ है, बट मुझे लगता नहीं बारिश होगा क्योंकि हवा इतना चल रहा है। हवा तो ठीक है लेकिन धूल भी इतना चल रहा है ना।
मुझे ना ऐसे मौसम में क्राफ्ट या पेंटिंग कुछ भी ऐसा चीज़ करना बहुत पसंद है। तो अभी मैं यहाँ पर एक क्राफ्ट बनाने का कोशिश कर रही हूँ। छोटे-छोटे से पेंटिंग मैंने बनाए थे कलर से, कलर के हेल्प से। उसके पीछे मैं छोटे-छोटे कार्डबोर्ड उसी शेप के कट करके उसको चिपका रही हूँ। फिर इससे एक वॉल हैंगिंग टाइप का मैं कुछ बनाऊँगी। सो, बिल्कुल इसी वॉल हैंगिंग के नीचे हैंग करने के लिए मैं छोटे-छोटे से टर्सल बना रही हूँ, वो भी वुलन के हेल्प से। ऐसे वुलन टसल बनाना बहुत ही इजी है। एक कार्डबोर्ड के शेप में मैंने उसको पूरा रोल रोल घुमा लिया, फिर निकाल के उसको मैं बीचों बीच से एक दूसरे सेम कलर के वुलन के थ्रेड से बांध ले रही हूँ। अभी और एक डिफरेंट कलर का, मैं चाहे तो आप सेम कलर का भी ले सकते हैं, डिफरेंट कलर के धागे से मैं इसको बिल्कुल ऊपर की तरफ से पूरा टाई कर दे रही हूँ ताकि ये टार्सल को अच्छे से पकड़े रह पाए। और इसको अच्छे से बांधने के बाद वो जो गोल वाला हिस्सा है जो दिख रहा है यहाँ से बिल्कुल मैं काट लूँगी। काटने के बाद इसको एक सेम शेप देने के लिए, जैसे हेयर कट करते हैं ना, <laughs> बिल्कुल वैसे ही कट करना है और इसका शेप जो नीचे से है वो एकदम इवन हो जाएगा।
तो बिल्कुल सेम प्रोसेस से मैंने अलग अलग कलर के वुलन के टासल बना लिए हैं इस वॉल हैंगिंग के नीचे लगाने के लिए। सो, इस क्राफ्ट को एक स्थैटिक लुक देने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ जूट रोप जो कि मैं इसके साइड में लगाने वाली हूँ। एक बड़े से सुआ के हेल्प से मैं इसके दोनों तरफ़ छोटा छोटा सा सुराख बना लूँगी जिससे मैं जो जूट रोप है उसको निकाल के इसको पूरी तरह से बाँध दूँगी। तो इसके साइड होल से मैं जूट रोप को अच्छे से निकाल दे रही हूँ और इसको पूरी तरह से दोनों तरफ़ बिल्कुल एक ही सिंगल थ्रेड से ही मैं बांधूँगी। सो, एक तरफ़ से तो काम ऑलमोस्ट फिनिश हो जा रहा है। अभी बिल्कुल सेम इसी धागे से मैं दूसरे तरफ़ को भी अच्छे से बाँध दूँगी। तो जैसा कि दिख रहा है दोनों तरफ़ से काम ऑलमोस्ट पूरा हो गया। थोड़ा सा आगे पीछे या ऊपर नीचे लग रहा है इसको अभी भी सेट नहीं किया है मैंने। टासल को मैं ऐसे एक एडेसिव के हेल्प से इसके पीछे स्टिक कर दे रही हूँ। तो आप अपने घर में जब खुद का बनाया हुआ होम डेकोर वाले आइटम से आपका घर डेकोरेट करते हैं, वो जो फीलिंग होती है ना फ्रेंड्स, वो आपको ख़रीदे हुए सामान से तो बिल्कुल भी नहीं आनी है। तो अभी मैं हल्दी वाला दूध बना रही हूँ समायरा के लिए। एक्चुअली बारिश वाले मौसम में मैं समायरा को रेगुलर हल्दी वाला दूध देती हूँ।
इतना धूल आ गया है, जो हवा चल रहा है बाहर इतना ज़ोर से, इसकी वजह से इतना डस्ट घुस गया। मैं तब से लेके दो बार झाड़ू लगा चुकी हूँ। देखिए आई होप आपको दिख रहा हो कितना <laughs> धूल आया है। अब इसको भी साफ़ करना पड़ेगा।
अच्छा हुआ मैंने कल पालक पीस के रख लिया था, नहीं तो अभी जो मौसम है बाहर का उसकी वजह से लाइट भी चली गई है, तो ग्राइंड तो कर ही नहीं सकते। अच्छा हुआ मैंने कल ही सब कुछ रेडी करके रखा था। आज जो भी काम है वो हाथ का ही काम है, मशीन का तो आज ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं। जो भी काम था मैंने कल ही कर लिया था। कल वक्त रहते मैंने पालक जो भी था वो पीस लिया था, नहीं तो आज के भरोसे अगर बैठती तो तो लाइट नहीं है, कुछ नहीं है, मशीन तो चला ही नहीं पाती। तो बोलते हैं ना, जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो मिकू भी आज घर वापस आ गया। डिनर में बनने वाला है palak paneer और गरम गरम रोटी।
तो घर पे तो बड़े आराम से मैं आटा गूंद रही थी, लेकिन बाहर का कोई खबर नहीं था। बाहर निकलते ही मैंने जो देखा, हमारा जो बाउंड्री था, जो ग्रीन कपड़े से हमने लगाया था, वो पूरा टूट के नीचे रास्ते में लोटपोट हो रहा था।
घोंसला इतना हवा आ रहा है, देखो तब भी बैठी हुई है डट के एकदम।
चाहे जानवर हो चाहे इंसान, माँ के प्यार के आगे कुछ नहीं टिकता है। तो पनीर यहाँ कट कर रही हूँ। मैंने यहाँ अमूल का मक्खन वाला, मलाई वाला पनीर लिया है, जो कि मेरा बहुत ही फेवरेट है। palakpaneer बनाने के लिए मैं यही यूज़ करने वाली हूँ। घी डाल दिया मैंने पैन में। सो फ्रेंड्स, इस रेसिपी में मक्खन का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करने वाली हूँ। अदरक लहसुन डाल के थोड़ा सा इसको भुनने के बाद मैं प्याज भी डाल दे रही हूँ। अभी इसको अच्छे से भुन लूँगी मैं। सो, प्याज के थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट होने तक मैंने इसको भुना
अभी बारी आती है पालक का प्योरा डालने का। हाँ, मैं यहाँ पर एक बात बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स, मैंने पालक को कुछ भी बॉईल वगैरह नहीं किया, मैंने पूरा कच्चा जो पालक था उसी को ही ग्राइंड किया है। मुझे बॉईल किया हुआ पालक का ऐसा पेस्ट डालना पसंद नहीं है, इसके सारा फ्लेवर, विटामिन, मिनरल सारे निकल जाते हैं उस पानी के साथ ही। तो मैंने बिल्कुल रॉ ही इसको ग्राइंड किया है। सो, और एक पॉइंट मैं यहाँ ऐड करना चाहूँगी, क्योंकि पालक इतना ही फ्रेश और अच्छा था कि उसको बॉईल करने का ज़रूरत नहीं पड़ा। तो पालक ने अपना कलर चेंज कर दिया है। बिल्कुल इसी टाइम हमने हमारा पनीर क्यूब इसमें ऐड कर दिया है।
आप नमक मिर्च अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। बिल्कुल लास्ट में मैंने एक चम्मच घी इसमें ऐड किया और बिल्कुल हमारा घर का बना हुआ restaurant style palak paneer ready है।
तो आज मेरी नेबर के साथ प्लान था कि हम लोग एक साथ मंदिर जाएंगे, तो कैसे भी करके आज मेरा जाना नहीं हुआ, लेकिन वो मंदिर गई थी और वो मेरे लिए लाई है मंदिर का प्रसाद। तो डिनर में सर्व होने के लिए palak paneer तो रेडी हो गया है, बस रोटी नहीं बनाया था मैंने, तो जल्दी जल्दी से मैं यहाँ रोटी भी प्रिपेयर कर दे रही हूँ।
So yeah guys, I just hope आज का ब्लॉग भी आपको उतना ही पसंद आया होगा जितना मुझे मेहनत इसको बनाने में लगी है। तो या फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.